Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे लॉ की। कौन से लॉ की? फैराडे फर्स्ट लॉ। ठीक है, first law, FARADAY'S FIRST LAW OF ELECTROLYSIS, क्योंकि IELECTROLYSIS हम पहले पढ़ चुके हैं। तो IELECTROLYSIS अगर हम थोड़ा सा रिकॉल करें IELECTROLYSIS के बारे में, तो IELECTROLYSIS के बारे में मैंने क्या पढ़ा था कि decomposition of an electrolyte. Electrolyte decompose होते हैं, कब होते हैं? जब उसमें से, उसके एक्वस सॉल्यूशन में से हम क्या पास करते हैं? इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं, है ना, पढ़ा था ना। उसका मैं आपको आई बटन पर लिंक दूंगा, आप वहां से आप उस, उस लेक्चर को देख सकते हो। जब हम इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं किसी भी एक्वस सॉल्यूशन, किसके एक्वस सॉल्यूशन, जो, जो इलेक्ट्रोलाइट हो। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइट वो जो एक्वस सॉल्यूशन, एक्वस फॉर्म में या मोल्टन स्टेट में आयंस में कन्वर्ट हो जाए। आयंस क्या? पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस में ब्रेक हो जाए, टूट जाए। ठीक है, तो IELECTROLYSIS क्या थी कि आयंस का टूट जाना। ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट का टूट, आयन का टूट कह रहा हूं, इलेक्ट्रोलाइट का डीकंपोज हो जाना जब हम उसके एक्वस सॉल्यूशन या मोल्टन स्टेट में से इलेक्ट्रिक करंट को पास करेंगे, तो वो क्या थी हमारी IELECTROLYSIS। ठीक है, हमने पढ़ा था वो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक लिया था ना, वेसल लिया था, उसमें से हमने, उसमें हमने दो रॉड्स डाल दी थी, है ना, कैथोड और एनोड। ठीक है, उसमें हमने NaCl का सोल्यूशन डाला था। ठीक है, तो वो सारा हमने पढ़ा था, आप वो से आप देख सकते हो। पर आज हम उस IELECTROLYSIS से निकल के आते हैं और उसी से ही लिंक करते हैं, और वो क्या है हमारा पहला law, that is the FARADAY'S FIRST LAW। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। अब जैसे मैंने क्या कहा कि फर्स्ट लॉ ऑफ IELECTROLYSIS क्या होता है, FARADAY'S FIRST LAW। The mass of any substance deposited or liberated at any electrode is directly proportional to the quantity of electricity is passed. कहने का मतलब कि the mass of any substance deposited or liberated at any electrode, electrode के ऊपर मास का बढ़ना या कम होना किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? किसके ऊपर? इलेक्ट्रोड के ऊपर मास का बढ़ना, डिपॉजिट होना या लिबरेट होना, कम होना या बढ़ना किस पे, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? Electricity, quantity of electricity is passed. Electricity कितनी आप पास कर रहे हो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब जित-, कहने का मतलब क्या है, जितनी ज्यादा आप इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे उतने ज्यादा इलेक्ट्रोड्स पे जो होगा मास होगा सब्सटेंस का, वो या डिपॉजिट करेगा या लिबरेट करेगा, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, तो कहने का मतलब कि अगर हम W gram, if W gram of substance, if W gram of substance is deposited On passing Q coulombs of electricity. W gram, W gram, W gram substance deposit होगा जब हम Q, Q coulombs electricity pass करेंगे। Q coulombs जितनी ज्यादा मतलब इलेक्ट्रिसिटी पास होगी उतना ज्यादा मास इलेक्ट्रोड्स पे डिपॉजिट होगा या लिबरेट होगा। ठीक है, Q हमें पता है, Q, Q किसके इक्वल होता है, I इंटू T, मतलब करंट इंटू टाइम। ठीक है, तो इसको हम और किस तरीके से लिख सकते हैं, <clears throat> directly proportional to I into T लिख सकते हैं। फिर इसका प्रोपोर्शनलिटी हटाओ, यहाँ पे कांस्टेंट लगेगा, वो कौन सा है, Z I T। ठीक है, अब Z क्या है, Z हमारा क्या है, Z is equal to electrochemical equivalent. Z is electrochemical equivalent. W is equal to Z I T. अगर इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट की डेफिनेशन बनानी हो तो हम क्या करेंगे, हम इसको भी I को भी 1 करें और T को भी 1 करें। कहने का मतलब क्या है, if, if I is equal to current है ना 1 एम्पियर और time is equal to 1 second, तो क्या हो जाएगा, W is equal to Z के इक्वल आ जाएगा। मतलब W is equal to Z into 1 into 1, Z किसके इक्वल आ गया, W के इक्वल आ गया। फिर क्या निकला यहां से कि mass of substance deposited, mass of substance deposited, इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी, mass of substance deposited when, when the current 1 ampere, 1 ampere is passed for 1 second. ठीक है, 1 एम्पियर करंट हम 1 सेकंड के लिए पास करेंगे तो इतना मास डिपॉजिट हो जाएगा। दैट इज हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, दैट इज Z। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं हम, Z बोलते हैं। ठीक है, इसकी अभी मैं डेफिनेशन लिख देता हूं। अब जैसे मैंने कहा, ये क्या कह रही है डेफिनेशन, क्या कह रही है कि जब हम इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट may be defined as when a current of 1 ampere, when a current of 1 ampere is passed for 1 second, जब हम करंट 1 एम्पियर करंट 1 सेकंड के लिए पास करेंगे, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, वो क्या होगा हमारा? इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, ठीक है, उतना हमारा मास वहां पे डिपॉजिट हो जाएगा। That is quantity of electricity equal to one coulomb passed, that is एक कूलम की जो इलेक्ट्रिसिटी हमने क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो पास, पास की है वो क्या होगी, किसके इक्वल होगी, एक कूलम के इक्वल होगी, ठीक है। जैसे हमें पता है एज वन फैराडे किसके इक्वल होता है, nine six five double zero, छियानवे पाँच सौ कूलम्स के इक्वल होता है। तो यहाँ पे भी ये चीज निकल के आती है कि वो नया फॉर्मूला निकल आता है, ठीक है। वो क्या है, as one Faraday nine six five zero zero coulombs deposits one gram equivalent of substance. One Faraday इसके इक्वल होती है इतने कूलम्स के इक्वल, डिपॉजिट कितना करता है, one gram equivalent of substance. अब one gram equivalent, gram equivalent क्या होते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट जैसे हमने पढ़ा था molecular mass upon X X, जब एसिड लेते थे तो हम पढ़ते थे ना, जब एसिड लेते थे तो उसकी बेसिसिटी लेते थे, जब बेस लेते थे उसकी एसिडिटी लेते थे, ठीक है। कितने आयंस अगर हम ऑक्सीडेशन वगैरह लेते हैं तो उस कितने आयंस ट्रांसफर हो रहे हैं, कितने इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो रहे हैं, दो हो रहे हैं, एक हो रहा है, उसके साथ उसको डिवाइड करते थे, वो हमारा इक्विवेलेंट वेट आता था। अगर इक्विवेलेंट वेट के बारे में आप जानना चाहते हो तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, सोल्यूशन चैप्टर में आपको मोलैलिटी मोलैरिटी वगैरह दी हुई है सारी, ठीक है। उस, उस चीज़ को आप उस लेक्चर को अच्छे से देख लीजिए, आपको इक्विवेलेंट वेट के बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ पे इक्विवेलेंट वेट के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी हम वहाँ पे कर चुके हैं। अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ना है तो आप वहाँ पे सोल्यूशन चैप्टर में से मोलैलिटी मोलैरिटी को देख लीजिए, ठीक है। तो हमारा एक और फार्मूला यहाँ पे बन जाता है, वो क्या बनता है, that is Z is equal to equivalent mass of substance upon nine six five zero zero coulomb, ये भी बन जाता है, ठीक है। ये भी एक फॉर्मूला हमारा आ जाता है ईसीई का, ईसीई का इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट का ये भी फॉर्मूला होता है, ठीक है। एक तो हमारा आ गया ना जो हमारे पहले आया हमारा क्या था, W is equal to Z I T, और दूसरा क्या हो सकता है, Z is equal to equivalent mass of substance upon nine six five double zero zero coulombs, ठीक है। तो इसके बीच में न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगा, फिर आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो अब इसके जैसे मैंने कहा कि W क्या था, W is equal to Z I T, ये तो हमें पता ही है ना, ये तो हमें पता है। इसमें हम Z निकाल सकते हैं, Z क्या है हमारा, W upon I T. अगर हम W को, W हमारा ग्राम्स में लेते हैं, ठीक है, W किस में लेते हैं हम, ग्राम में लेंगे, और I किस में लेंगे, एम्पियर में, ठीक है। टाइम किस में लेंगे, सेकंड्स में, ठीक है जी। ये क्लियर है चीज।
One ampere into one second किसके इक्वल होती है? वन कूलम के इक्वल होता है, ये भी याद रखो। One ampere into one second is equal to one coulomb. तो यहाँ पे आप वैल्यूज भरो पहले, यहाँ पे क्या आ गया? ग्राम, आई को किसमें लेते हैं? एम्पियर में, ठीक है। टी कहाँ पे हमारा? सेकंड्स में। ये हमारी यूनिट क्या आ गई, ये भी आ सकते हैं, पर मैंने क्या एम्पियर इंटू सेकंड किसके इक्वल होता है? कूलम के। तो यहाँ पे इस तरीके से यूनिट बन जाएगी ग्राम पर कूलम। जेड के यूनिट्स भी हमारे आ जाएंगे, that is gram पर कूलम, ठीक है। ये कूलम कहाँ से आया? क्योंकि हमें पता है one coulomb is equal to one ampere into one second, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ए इंटू एस की जगह पे हमने कूलम्स लिख लिया, ठीक है। जी हमने यहाँ पे वेट उसका था, मास था, वो क्या था? ग्राम्स में आ गया। तो यहाँ से हमने उठा लिया W is equal Z I T, Z electrochemical equivalent की के यूनिट्स हमने फाइंड आउट कर दिए, ठीक है। W upon I into T, W क्या हमारा? मास ऑफ सब्सटेंस, आई क्या हमारा? करंट जो हमने पास किया, टी क्या हमारा? टाइम, जितने सेकंड्स के लिए किया, ठीक है। तो हमारे यूनिट्स आ गए, ठीक है। तो ये है हमारा फैराडेज फर्स्ट लॉ। अब इस पे हम बात करते हैं एक न्यूमेरिकल की, चलिए देखते हैं। चलिए एक न्यूमेरिकल देखते हैं फटाफट से फर्स्ट लॉ पे। A current of 4 ampere on passing through a solution of AgNO3। AgNO3 में से, AgNO3 का सोल्यूशन लिया, उसमें से हमने 4 एम्पियर करंट पास किया, कितनी देर के लिए? 25 मिनट्स के लिए। कितने के लिए? 25 मिनट्स के लिए। और कितना मास डिपॉजिट हुआ? डिपॉजिटेड 7.88 ग्राम ऑफ सिल्वर, और 7.88 ग्राम डिपॉजिट हो गया। कैलकुलेट ईसी, ईसी मतलब जेड निकालो। चलो पहले देखते हैं, सबसे पहले न्यूमेरिकल करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको गिवन क्या क्या है। देखिए अब क्या मिला है, ये क्या दिया है? करंट आई, आई कितना दिए? 4 एम्पियर, ठीक है। ये कितना दिया हमें? 4 एम्पियर दिया, ठीक है। उसके बाद हमें टाइम दिया है 25 मिनट्स, चलो इसकी भी बात करते हैं। उसके बाद वेट दिया है कितना? 7.88 ग्राम्स। अब हमें पता है कि Z निकालना है, तो Z कैसे निकालते हैं? Z कैसे निकालते हैं हमें पता था ना फॉर्मूला क्या, क्या था हमारा? W is equal to Z I T, ये पढ़ा था फर्स्ट लॉ में। तो Z कैसे निकालेंगे? Z W upon I T। Weight है ठीक है, I है ठीक है, T भी है ठीक है, पर T किसमें दिए? 25 मिनट्स दिए। 25 इसमें क्या दिए? मिनट्स दिए। तो मिनट्स दिए तो हम क्या करेंगे? सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे इसको, 60 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? सेकंड्स आ जाएंगे, 1500 सेकंड्स आ गए, 1500 सेकंड्स आ गए, ठीक है। बस अब आसान काम, अब वैल्यूज पुट करो। W कितना हमारा?
W कितना है? 7.88, ठीक है जी। आई कितना है? 1500, ठीक है। और, अ, आई आ गया। उसके बाद ये हमारा क्या आया? टी आ गया। आई कितना है? 4 एम्पियर, ठीक है जी। अब आई क्या था हमारा? 4 एम्पियर आ चुका है, ऐसे लिख लो। आई क्या है? 4 एम्पियर और टाइम क्या आ गया? 1500, 1500 सेकेंड्स आ गया। अब इसको डिवाइड करेंगे 7.88 अपॉन 60 0 0, इसको अगर डिवाइड करें तो हमारी शायद वैल्यू आएगी, एक सेकेंड, 0.0013, ये हमारी वैल्यू आएगी, ठीक है। तो हुआ कुछ भी नहीं इसमें, सिंपल सी बात है, वैल्यूज पुट किया और कुछ भी नहीं किया, बस एक चेंज था जिसमें हमने क्या किया कि जो हमारा मिनट्स है, मिनट्स को हमने सेकंड्स में कन्वर्ट किया, ठीक है। तो वही चीज़ बता रहा कि करंट ऑफ 4 एम्पियर हमने पास किया, कितनी देर के लिए? 25 मिनट्स के लिए पास किया। कितना डिपॉजिट हुआ? 7.88। कहता है कैलकुलेट करो जेड, ठीक है, वो हमने जेड कैलकुलेट कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा एक न्यूमेरिकल। चलिए एक और न्यूमेरिकल देखते हैं जिसमें हमने क्या बताया कि how long will it take to deposit 0.8 gram. कहता है कितना टाइम लगेगा 0.8 ग्राम ऑफ कॉपर को डिपॉजिट होने के लिए, जब when a current of 0.5 ampere, जब हम 0.5 एम्पियर करंट को पास करेंगे किसमें से? कॉपर सल्फेट सोल्यूशन से। ईसीई की वैल्यू हमें दी है। हाउ लॉन्ग, मतलब हाउ लॉन्ग का मतलब कितना टाइम लगेगा, मतलब हम क्या निकालेंगे इसमें, टाइम निकालना चाहेंगे। तो देखिए अब गिवन क्या है, डब्ल्यू दिया हमें 0.8 ग्राम, आई दिया है 0.5 एम्पियर, टी निकालेंगे, जेड दिया है यस 0.00032। अब निकालना क्या है, टाइम। हमें फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला पता है W is equal to Z I T, ये पता फॉर्मूला। यहां से हम क्या निकालेंगे, टी निकालेंगे। टी कैसे निकालते हैं, T W upon Z I. W कितना दिया है, 0.8 ग्राम, जेड कितना दिया है, 0.00032, आई कितना दिया है, 0.5, ठीक है। तो ये हमारा अप्रॉक्सीमेटली अगर इसका आंसर देखें कैलकुलेट करके, इसका आंसर दिया है 5000, यस 5000 सेकेंड्स, 5000 सेकेंड्स लगेंगे इतना टाइम लगेगा 0.8 ग्राम डिपॉजिट होने के लिए जब हम 0.5 एम्पियर करंट पास करेंगे। ठीक है, इसमें भी सिंपल सा न्यूमेरिकल था, इसमें भी हमने क्या किया, वैल्यूज को ही पुट किया है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का इलेक्ट्रोलिसिस पे, फैराडे का फर्स्ट लॉ पे, उसका पूरे हमने डिटेल पढ़ी और उसके बाद उसके न्यूमेरिकल्स किए। होप आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो मुझे इजाज़त दीजिए, पर aapka gurukul चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you, good bye, take care.